सब्सक्राइब कि आप देखी में नहें परकाइब से कीरे में नाये यह भी इस वीज्टेओं में थे मित दूड़ी कोंसस्ब्स देखे थे और क्वेस तोड़ी कमदोर हीरा आखेल ही में हम लेबल 1 लेबल टू प्रोमलम करेंगे तो यहां पर concept है finding the hole given a part and percentage अगर hole find करना है पपाट और percentage देता है तो यहां पर कोषिण कैसे रहेगा 20% of a number is 70 what is the number मतलब एक नमबर है उसको 20% 70 है तो नमबर क्या है तो इसको कैसे सॉल्व करें सो वेरी सिंपल 20% अब नमबर ही 70 ठीक है तो 1% कितना होगा 70 अगर 1% 70 होता है तो 100% कितना होगा 100% ओ नमबर आएगा नो ठीक है तो 100% इसे कोल टू 70 ओवर 20 ठाइम्स हंड़े दोनों साउट से हमें 100 को मल्टिप्ले करना होगा ठीक है तो 70 ओवर 20 ठाइम्स 100 तो कितना है आंसे टू में 10 जाएगा 5 टाइम्स तो 70 टाइम्स 5 विच इस 350 तो नमबर क्या है 350 सॉरी यहां पर आपको वैल्यूस नहीं दिखे बट अगर आप सिंपलिफाय करेंगे तो आपको 100% जाएगा 350 तो अभी दीख रहा है 350 गोटिक तो नमबर है 350 में 20% हो रहा है 70 अगर आप चेक करना चाहते हैं तो क्रॉस फेरिफाय कर सकते हों यह से बहुत सिंपल है हमने क्या किया तो जो दिया उसको हम वाल्यू की एक्वल किया मातलब परसेंटेज का 20 परसेंटेज आप 70 हमने लिखा था फिर हम उससे वान परसेंटेज फाइंड किया और उसके बाद कर रहा है तो इसलिए हमें हंडेड परसेंटेज से मल्टिप्ले करना होगा वाल्यू को एक्षपों परसेंटेज डिखी से वही कॉंसर्ब्सम्रीजर्ण सिर्फ हमें increase कि बज जाया है decrease लिकना है so decrease in value over original value times 100 percentage ठीक है next अगर वो मांगता है percentage चीज तो चेंज किसे आएगा same change over original value times 100 percentage सो इसके रिलेटेड हम थोड़े प्रावलों थेखेंगे ताकि ये कॉंसेप्स आपको अच्छा से समझ आए ठीक है तो एंदी एंदी सालरी वस तो हमें मांग रहा है परसंटेज इंक्रीज कितना है उसके सालरी में ठीक है तो परसंटेज इंक्रीज हम कैसे फंडर करते हैं तो उसके लिए हमारा फार्मला है ठीक है तो फार्मला यह है परसेंटेज इंक्रीज इस इकल टू चेंज इन वाल्यू या इंक्रीज इन वाल्यू ओवर वर्जिनल वाल्यू इंक्रीज इन वाल्यू मतरब वह कितना बढ़ा था उसका पिछले सालरी और अब जो ले रहा है उसका बीच में अंतर क्या है ठीक है ओर्जिनल वाल्यू थाइम्स हांड़ पॉसंटेश तो इंक्रीज इन वाल्यू कैसे फंड़र करेंगे यह होगा डिफरेंस बिट्वीन प्रेजेंट सालरी और पास सालरी तो 3700 अभी ले रहा है लास्ट यह जो है 3600 डॉलर्स ले रहा था तो कितना आएगा 3780 माइनस 3600 में 180 डॉलर्स आएगा तो उसका 180 डॉलर्स एवरी अगर इस से आप सालरी से कंपार करते हैं कितना परसेंटेज वो चाहिए हमें राइट सो परसेंटेज इंक्रीज इसे कॉल्टू वानेटी डॉलर्स ओवर वर्जिनल वाल्यू कितना था 3600 डॉलर्स ता पहला जो इंक्रीमेंट नहीं वात तब का तो वानेटी ओवर 3,600 डॉलर्स थाइम्स हंडर्ड पसंटेज अगर आप इसको सिंप्लिफाइ करते हैं तो आपको आएगा के दिए जीरो और हंडर्ड पसंट के दो जीरो संसल हो जाएंगे तो बचा है 180 ओवर 36 18 टेबल वानेटी जाएगा 10 ताइम्स 36 जाएगा 2 ताइम्स तैसे 2 टेबल 10 में जाएगा 5 ताइम्स तो कितना पसंटेज इंक्रीज हुआ है 5 पसंटेज इंक्रीज हुआ है तो उसका जो भी सालिए 3600 में 5 पसंटेज मतलब 180 डॉलर से ठीक है सिम्डूल सा प्रॉलम है सेफ हमें परमॉला यूज़ करना होगा और डिफरेंस डिफरेंस ना 녈 को उसके बाद में लिफरेंस ओगा जो पैछला था वाली उसको डिवायड करके हाने पसंटेज से मांटिप्ले करना है कि में ठाहिए ठायरेक्ट प्रॉलम कोई ट्विस नह 86,000 dollars he sold the car this year for 70,400 dollars so car 88,000 and 70,400 why is the percentage decrease in the price price of the car so now we have to point percentage decrease how much is it same concept but we have percentage increase and here we have percentage decrease so formula percentage decrease is equal to decrease in value मतलब यहाँ पर हमें previous price और अब price मतलब जो खरीदा था तब का प्राइस जो बेचा था तब का प्राइस को variation पता करना होगा वही होगा decrease in value और वजिनल वाल्यू ताइम्स 100% तो decrease in value हुआ है 88,000 माइस 70,400 तो तो अगर आप इसको करते हो तो आपको कितना आएगा तो यहां पर गर देती हूँ में 88,000 माइनस 70,400 आएगा 17,600 चक करते हैं हम यहां पर 70,400 तो 0,0 यहां पर 10 माइनस 4 होगा 6 तो नेक्स वाली होगा 7 नेक्स वाली होगा 8 माइनस 7 विचिस 1 तो आंसर है हमारा 17,600 आइमीन पार्शल आंसर यह सिर्फ डिक्रीस है ना तो आप हमें करना होगा परसेंटेज डिक्रीस कितना हो रहा है तो डिक्रीस इन वाल्यू हमें आया है 17,600 ओवर वजनल वाल्यू 88,000 है 88,000 टाइम्स 100 परसेंटेश तो हम अभी इसको काड़ देंगे इसको इसको काड़ देंगे और यह 0 को काड़ देंगे तो बचा हुआ है 1760 ओवर 88 तो 88 टाइम्स टू इस 176 तो यह भी हमें 1760 है मतलग 20 होगा तो 88 टेबल में 20 टाइम्स जाएगा तो आंसर है हमारा 20 परसेंटेज तो 88,000 का 20 परसेंटेज होगा 17,600 उतना प्राइस लुक्सान पे उसने चीज़ को बेच दिया था तो यह है आज का वीडियो फोप आपको सभी प्रावलम्स अच्छे से समझ आए होगी थैंक्स पो वाचिंग सी इन दे नेक्स वीडियो बाबाई डोंट फोरगेट एजी से जास्ट नमबर हापी लर्निंग जाएट।